इस मंत्र को खुद रावण भी पढ़ता था। इसको पढ़ने से सात जन्मों की गरीबी भी दूर हो जाती है। दोस्तों, Ravan Sanhita में रावण ने ऐसे कुछ खास मंत्र और क्रियाओं को बताया है जो शीघ्र ही अपना असर दिखाने वाली होती हैं। रावण यानी कि भगवान शिव का परम भक्त। अगर आप किसी से पूछें कि भगवान शिव का अनन्य भक्त कौन था, तो सबकी जुबान पर एक ही नाम होगा और वो नाम है रावण। रावण न केवल ज्योतिषी था बल्कि वो यंत्र, मंत्र और तंत्र का भी प्रगाढ़ पंडित था। रावण मायावी था जो माया को भी अपने अधीन रखता था। रावण ने अपनी माया और तंत्र के बल पर ही नवग्रहों को भी अपने वश में कर बंदी बना लिया था। यहाँ तक कि काल को भी उसने उल्टा लटका दिया था। सभी जानते हैं कि रावण कर्मों से तो राक्षस था, लेकिन जन्म से वो ब्राह्मण था। रावण को परम ज्ञानी तांत्रिक रावण भी कहा जाता है। रावण की पूरी नगरी स्वर्ण से बनी हुई थी, तो आप खुद इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रावण कितना धनी था। इसलिए आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रावण द्वारा बताए गए अतुल्य धन प्राप्ति के खास प्रयोग के बारे में, जिसको करने से आपकी सात जन्मों की गरीबी भी दूर हो जाती है। यदि आपके जीवन में धन संबंधित समस्याएं चल रही हैं, आप कर्ज के बोझ के नीचे दब चुके हैं, तो रावण द्वारा बताया गया यह प्रयोग अवश्य करें और अपने जीवन में चल रही धन संबंधित सभी परेशानियों से निजात पाएं। क्योंकि रावण द्वारा बताए गए कुछ ऐसे खास मंत्र हैं जिनका जाप करते ही इनके प्रभाव को आप तुरंत महसूस कर सकते हैं। जो लोग लॉटरी, सट्टा वगैरह आदि का शौक रखते हैं, जिसमें अचानक से खूब सारा धन प्राप्त होता है, ऐसे लोगों के लिए ये खास प्रयोग अत्यंत खास और रामबाण है। अतः इस वीडियो को ध्यान से देखें, सुनें और अच्छे से समझें। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में हर हर mahadev अवश्य लिखें, जिससे कि भगवान शिव का आशीर्वाद हमेशा ही आपको मिलता रहे। दोस्तों, Ravan Sanhita में रावण ने ऐसे कुछ खास मंत्र और क्रियाओं को बताया है जो शीघ्र ही अपना असर दिखाने वाली होती हैं। यहाँ आज हम रावण द्वारा बताए गए गरीबी नाशक चमत्कारिक मंत्र के बारे में जानेंगे, जिससे सात जन्मों की गरीबी भी दूर हो सकती है। इस मंत्र का जाप करने से धन की आवक बढ़ती है। धन किसी भी रूप में, किसी भी माध्यम से, कहीं ना कहीं से आपको प्राप्त होता है। क्योंकि दोस्तों, हर कोई चाहता है कि वो धनवान बने, उसके पास पैसों की किसी प्रकार की कोई कमी ना रहे। अतः आप इस मंत्र को कहीं पर लिख लीजिए, या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। साथ ही मंत्र को ध्यान से सुनिए कि इसको कैसे बोला जाए, इसका सही उच्चारण क्या है, क्योंकि गलत तरीके से बोला गया मंत्र बिल्कुल भी काम नहीं करता। अतः मंत्र का उच्चारण शुद्ध होना चाहिए। साथ ही इस मंत्र की जाप विधि भी जानना आपके लिए अनिवार्य है। Ravan Sanhita में बताया गया यह चमत्कारिक मंत्र इस प्रकार है। ओम सरस्वती ईश्वरी भगवती माता क्राम क्लीम श्रीम श्रीम मम धनम देहि फट स्वाहा। मंत्र स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा। इसका उच्चारण कैसे करना है ये मैं आपको बता रहा हूँ। एक बार दोबारा से इस मंत्र को आप सुन लीजिए कि इसको पढ़ना कैसे है। ओम सरस्वती ईश्वरी भगवती माता क्राम क्लीम श्रीम श्रीम मम धनम देहि फट स्वाहा। दोस्तों अब अंत में बात कर लेते हैं इस मंत्र के जाप विधि और लाभ की। मंत्र जाप की विधि और लाभ Ravan Sanhita के अनुसार कलयुग कालखंड को ध्यान में रखते हुए इस प्रकार है। रावण द्वारा रचित यह मंत्र बेहद खास है। इस मंत्र का आप सवा महीने तक एक ही स्थान पर एक ही समय पर हर रोज ग्यारह माला करें। ऐसा करने से आपको फल तुरंत मिलता है। माला रुद्राक्ष की हो तो सर्वश्रेष्ठ रहेगा। इस मंत्र को बेल वृक्ष के नीचे बैठ करके इसका एक लाख बार जप करने से सभी आर्थिक परेशानियां तुरंत दूर हो जाती हैं। इस मंत्र का जाप तीन महीने तक लगातार किया जाए तो जीवन में धन धान्य की हर प्रकार की जो कमी है, धन से संबंधित, धन से जुड़ी हुई, वो सारी कमियां दूर हो जाती हैं। जो व्यक्ति इस मंत्र की ग्यारह माला सवा महीना तक जाप करता है तो जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी हो, नौकरी नहीं लग रही हो, व्यवसाय ठीक से नहीं चल रहा हो, कर्ज हो गया है, आर्थिक तंगी चल रही है, तो ऐसे स्थायी धन की प्राप्ति होती है कि निश्चित ही आप उस परेशानी से निकल जाएंगे। दोस्तों यह मैं आपको एक बात और बता दूं कि आज तक जिसने भी इस मंत्र का विधि पूर्वक जाप किया है उसके जीवन में धनागमन अवश्य हुआ है। ये बहुत ही शक्तिशाली और प्रचंड वेग वाला मंत्र है। इस मंत्र को पूर्ण रूप से ध्यान लगा करके करना चाहिए। मंत्र जाप करते समय आपका ध्यान भटकना नहीं चाहिए। नियम और विधि अनुसार किया गया ये मंत्र कभी फेल नहीं होता। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को अवश्य दबाएं। धन्यवाद। जय माँ का।